दोस्तों हम पहुंच चुके हैं MODI ji का इंटरव्यू लेने के लिए शपथ ग्रहण के बाद मिलते हैं देख ही सकते हैं।
देखिए नायडू जी, ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपको मैंने जो पद कहा है उस हिसाब से आपको पद दिया जाएगा और नीतीश जी से ये सब बातें शेयर मत करिएगा, ठीक है?
तो अच्छा हेलो सर कैसे अरे सर आप नायडू जी से लग कुछ ज़्यादा ही बात- क्या सर नायडू जी कैसे हैं आप सर?
ठीक है हम।
चलिए तो ये नायडू जी अच्छे MODI ji आपको पहले कि बहुत बहुत बधाई हो सर आपने शपथ ग्रहण तीसरी बार प्रधानमंत्री बन गए सर।
देखिए मुझे पता है कि तीसरी बार नहीं चौथी बार मैं पांचवी बार भी बनूंगा।
अच्छा।
जिस प्रकार से मुझे बिहार से और पूरे देश से जिस प्रकार से मुझे सपोर्ट मिल रहा है, मैं लगता है कि आजीवन प्रधानमंत्री बनता रहूँगा।
जी जी। तो क्या नायडू जी इस बार आप चेंज तो नहीं होइएगा ना मतलब?
न न एकदम नहीं, इनको पूरे पाँच साल तक हमारी समर्थन रहेगी।
चलिए अच्छी नायडू जी आपका सपोर्ट नीतीश जी का ही भरोसा नहीं है सर हमको लग रहा है।
देखिए नीतीश जी जो हैं, मुझे पता है कि भरोसा उन्होंने दिखाया है और वैसे ही भरोसा दिखाते रहेंगे, थोड़ा सा जो है डगमगा जाते हैं कभी कभी।
अच्छा अच्छा। सर इस बार आपने कुर्ता चेंज नहीं किया सर बड़ी मतलब आयरन भी नहीं करवाया कुर्ता का क्या था मतलब इस बार ज़्यादा बिजी थे या मतलब लड़खड़ा गए?
देखिए मुझे देश की सेवा करनी है और मैं अगर ये अपनी सेवा करने लगा, आयरन करके पहनने लगा, तो फिर देश की सेवा कैसे हो पाएगी?
अच्छा। अच्छा अच्छा। तो पहले तो एक एक बार में सर चार चार बार बदलते थे सर अब तो।
देखिए वो पहले की बात है, अब तो मुझे सेवा करना है ना।
अच्छा पहले सेवा नहीं होती थी। चलिए कोई बात और सर बचपन आपका सर क्या मतलब बचपन के बारे में कुछ बताएं।
देखिए मेरा बचपन जो है बहुत गरीबी से गुजरा है।
अच्छा।
मैं बचपन में आपको पता है चाय बेचता था
हाँ, वो तो पूरा दुनिया जानती है सर।
और जिस तरीके से मैंने बचपन में संघर्ष किया और बचपन से ही मुझे पता था कि मैं एक दिन आगे चल के प्रधानमंत्री बनूंगा।
अच्छा अच्छा।
पहले मैंने गुजरात की सेवा की और मेरा बिहार में बचपन भी गुजरा है,
अच्छा। बिहार में बचपन गुजरा वो कैसे गुजर गया?
गुजरता रहता है, हर जगह मेरा बचपन गुजरता है।
बिहार में? ये क- मतलब कैसे ये सब ऐसा हो गया? मतलब आप तो आप एक बार बता थे कि थाईलैंड का कोई मित्र है आपका उसके साथ भी मतलब
जी जी जिनपिंग जी हमारे थाईलैंड के मित्र हैं, उन्होंने बहुत सपोर्ट किया, वहाँ से भी कुछ वोट पड़े हैं मुझे।
तो वहाँ भी बचपन का गुजरा था।
जी जी।
बताइए दुनिया का कोई ऐसा जगह बाकी नहीं जहाँ इनका बचपन नहीं गुजरा। चलिए बहुत और ये मेलोनी जी का क्या मतलब मैटर है? मतलब लोग सोशल मीडिया पे क्या बोल रहा है सबकी इंटरव्यू?
देखिए मेलोनी जी जो है उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया है और सोशल मीडिया पे जिस प्रकार से मीम्स बन रहे हैं उन पे आपको ध्यान नहीं देना है।
अच्छा अच्छा। नहीं देना है। देखिए अरे कॉल आ रहा है। मेलोनी?
हाँ मेलोनी मैं फ़ोन करता हूँ आपको।
सर आप तो सर आप बोल रहे थे कि कुछ ऐसा नहीं है आप बताइए फ़ोन आ रहा है।
नहीं नहीं वो कुछ राजनीतिक बातें करनी है मुझे।
तो राजनीतिक बात ही वो तो मतलब अ, इस पे आपके कॉल पे आ रहा है सर। चलिए ऐसा हम पर्सनल नहीं जाएंगे आपसे। तो सर बहुत अच्छा लगा आप प्रधानमंत्री बने। बिहार को सर विशेष राज्य का दर्जा कब मिल रहा है सर?
बिहार के विशेष राज्य का दर्जा।
जी सर।
देखिए अभी क्या है कि गर्मी का मौसम है और इस गर्मी के मौसम में मुझे आम खाने का मन करता है।
सर हम विशेष बिहार का विशेष राज्य का दर्जा पूछ रहे हैं सर हम ये नहीं पूछ रहे हैं क्या है नहीं है। आम कैसे खाते उससे क्या मतलब है?
नहीं नहीं देखिए विशेष राज्य की दर्जा की बात आपकी बिल्कुल सही है, मिलेगा सब कुछ मिलेगा, लेकिन अभी बिहार में भी बहुत गर्मी पड़ रही है, लोग जो है गर्मी से बहुत परेशान हैं।
मतलब इस बार भी समझे कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिलेगा।
नहीं नहीं देखिए मैंने ऐसी बातें नहीं की, और आपने स्क्रिप्ट नहीं पढ़ा।
सर कितना स्क्रिप्ट पढ़ाइएगा हमको?
आप नहीं चाहते हैं कि हमारी दोस्ती जो है बनी रहे।
तो नायडू जी इस बार सब ठीक रहेगा ना?
दम दम ठीक रहेगा।
बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिलवाइएगा?
देखिए।
नहीं नहीं, देखिए, नायडू जी से आप, नायडू जी तो हैं हमारे मित्र हैं और हमारी जो राजनीतिक बातें होती हैं,
कौन ऐसा व्यक्ति है जो आपका मित्र नहीं रहा है सर? दुनिया का हर व्यक्ति मित्र है आपका।
नहीं, हमारे मित्र, देखिए, मित्रता बनी रहनी चाहिए। और जी जी, मैं सोचूँगा और नीतीश जी से बात करूँगा।
विशेष राज्य दर्जा मिल जाएगा बिहार का ना? तो चलिए ये थे हमारे माननीय प्रधानमंत्री MODI ji तो इनसे बात करके बहुत अच्छा लगा। सर आपसे फिर बातें होंगी सर।
जी जी, बात मैं करूँगा आपसे और आप भी हमारे दोस्ती बनी रहे, इस पर ध्यान रखिए।
चलिए चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।